मत्ति रचित सुसमाचार अध्याय अंगर तब यरुश्लेम से कितने परिसी और शांस्त्री एश्व के पास आतर कहने लगे तेरे चेरे पुरणियों की रितों को क्यूं टालते हैं कि बिना हाथ दोए रोटी काते हैं उसने उनको उत्तर दिया कि तुम भी अपनी रितों के कार्ण क्यूं पर्मेश्वर की आग्या टालते हो क्योंकि पर्मेश्वर ने कहा था कि अपने पिता और अपनी माता का आदर करना और जो कोई पिता या माता को बुरा कहे वह मार डाला जाए पर तुम कहते हो कि यह दि कोई अपने पिता या माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझसे लाप फाउंच सकता था वहाँ बर्मेश्वर को भेंट छड़ाई जा चुकी तो वहाँ अपने पिता का आदर ना करे तो तुमने अपनी युईतों के कारण बर्मेश्वर का वचन ताल दिया हे कपणियों यशाया ने तुम्हारे विशाय में यह बावश्यत्वानी टीक की कि ये लोग कॉंटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है और एक व्यद मेरी उपासना करते हैं क्यूंकि मनिश्यों की विधियों को धर्मोंदेश करके सिखाता है और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा सुनो और समझो जो मुँँ में जाता है वह मनिश्य को अशुद नहीं करता पर जो मूल से निकलता है वही मनिश्य को अशुद करता है तब चेलों ने आकर उसे कहा क्या तु जानता है कि पार्सियों ने यहावज़न सुनकर धोकर काई उसने उतर दिया हार पाउदा जो मेरे स्वर्किय पिता ने नहीं लगाया खाड़ जाएगा उनको जाने दो वे अंधे मार्ग दिखाने वाले हैं और अंधा येधी अंधे को मार्ग दिखाए तो दोनों गड़े में गिर पड़ेगे यह सुनकर पेत्रस ने उसे कहा कि हाँ दुर्श्टांद हमें समझा दे उसे कहा क्या तुम भी अब तक ना समझे हो क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुह में जाता वहाँ पेट में पड़ता है और संडास में निकल जाता है पर जो कुछ मुह से निकलता है वहाँ मन से निकलता है और वही मनश्री को आशुत करता है क्योंकि कुछिंता, हर्त्या, परस्त्री गमन, व्यविचा, चोरी, जूटी गवाही और दिन्दा मनी से निकलती है यही है जो मनुश्य को आशुत करती है परतु हाथ दुना धोये भोजन करना मनुश्य को आशुत नहीं करता इशु वहाँ से निकल कर सूर और सवदा के देशों की ओर चला गया और देखो उस देश के एक खानानी स्त्री निकली और चिन्ला कर कहने लगी यह प्रभू दाउद के संता मुझ पर दया कर मेरी बेटी को दुस्रा कर बहुत सता रहा है पर उसने उसे कुछ उत्तर ना दिया और उसके चेलों ने आकर उसे विनिती कर कहा इसे विदा कर क्योंकि वहाँ हमारे पीचे चिलाती आती है उसने उत्तर दिया कि इस्रेल के घारने को खोई कोई बेडों को छोड़ मैं किसी के पास नहीं बेजा गया पर वहाँ आई आउद उसे प्रणाम करके कहने लगी है प्रभू मेरी सहायता कर उसने उत्तर दिया कि लड़कों को लड़कों की रोटी लेकर कुटों के आगे डालना अच्छा नहीं उसने कहा सत्य है प्रभू पर कुटे भी वहाँ चूर चार काते हैं जो उनके स्वामियों की मेज से गित्ते हैं इस पर ईश्यू ने उसको उत्तर दे कर कहा कि है स्प्री तेरा विश्वास बड़ा है जैसा तू चाहती है तेरे लिए वैसा ही हो और इसकी बेटी उसी घड़ी से चंगी होगी इश्यू वहाँ से चलकर गलील की जील के पास आया और पहाड पर चड़कर वहाँ बैट गया और भीड पर भीड लंगडों, अंदों, गूमगों, तुमडों और बहुत औरों को लेकर उसके पास आये और उसके पावों पर डाल दिया और उसने उन्हें चंगा किया सो जब लोगों ने देखा कि मूंगे बोते हैं और तुंडे चंगे होते हैं और लंगडे चलते और अंदे देखते हैं तो अच्छमबा करके इस्रेल के परमेश्वर की भणाई की इश्वर ने अपने चेलों को बुला कर कहा मुझे इस वीड पर तरस आता है क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ हैं और उनके पास कुछ काने को नहीं और मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता कहीं ऐसा नहों हो कि मार हुए ठक कर रह जाए चेलों ने उससे कहा हमें इस जंगल में कहां से इतनी रोटी मिलेगी कि हम इतनी बड़ी भीड को तुरुप्त करें इश्वर ने उनसे पूछा तुम्हारे पास कितनी रोटीया हैं उन्हों ने कहा साथ और तोड़ी सी छोटी मचलिया तब उसने लोगों को भूमी पर बैटने की आग्या दी और उन साथ रोटीयों और बच्रियों को ले धन्यवाद करके तोड़ा और अपने चेलों को देता गया और चेले लोगों को सोसाब काकत तुरुप मोगे और बाचे हुए टुगणों से बरे हुए साथ रोक्रे उठाये और टाने वाले स्रियों और बालकूं को चोड़ चार हजाद पुरिष्टे तब हाँ वीडों को विरा करके नाव पर चड़ गया और मगदन देश के सिवानों में आया